नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं वो अपना हो जाता है इन्वायरमेंट का, यहाँ पर B A, B com, B S C सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। तो यहाँ पर हम कौन सा देख रहे थे, यूनिट नंबर वन देख रहे थे। तो आज हम क्या करने वाले हैं, यूनिट नंबर बिल्कुल वन को समाप्त करने वाले हैं, ठीक है। यूनिट नंबर वन से एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है। तो फ्रेंड्स बात करते हैं, सौ क्वेश्चन हमने देख रखे थे, दो पार्टों में आपको दे रखे हैं, नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन देखा है लिंक, या आप W W W paper hacker dot in पर जाके भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां पर भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो बात करते हैं, आज हम देखेंगे सौ से आगे, मतलब एक सौ वन से आगे की ओर बढ़ने वाले हैं। तो यहाँ देखा है इनमें से कौन कार्बनिक पदार्थ है। तो कार्बनिक पदार्थ मतलब जिसमें कार्बन पाई जाए, है ना। तो बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट, ऑक्सीजन, प्रोटीन और वसा। देखो वसा में भी क्या होती है, कार्बन होती है, प्रोटीन में भी और कार्बोहाइड्रेट में भी, ठीक है। तीनों में कार्बन पाया जाता है, मगर बात करते हैं ऑक्सीजन में कार्बन नहीं होता है, है ना, ओ टू, इसका फार्मूला क्या है, ओ टू, ओ टू। तो यहाँ पर आपको कार्बन दिखा, बिल्कुल नहीं। तो यही रखा है कि अकार्बनिक पदार्थ है, तो वो कौन सा हो जाएगा, अपना ऑक्सीजन हो जाएगा। Right answer option number B होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रखा पर्यावरण पर अधिकार है। पर्यावरण पर अधिकार किसका होता है, मानव का, वनस्पति का, जीवों का या समस्त जीवों का? सबसे अच्छा कौन सा हो जाएगा ऑप्शन? तो बात करते हैं, वैसे सभी का अधिकार होता है, मानव का भी होता है, वनस्पतियों का भी होता है और जीवों का भी होता है, मगर देखा है पर्यावरण का अधिकार है, है ना, पर्यावरण पर अधिकार है किसका है, समस्त जीवों का। ऑप्शन नंबर जो डी है सबसे अच्छा और मजबूत है, तो इसलिए राइट कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, समस्त जीवों का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक तत्व नहीं है? जैविक तत्व किसे कहते हैं? जैविक तत्व उसे कहते हैं जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन हो, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन में से कोई भी एक है तो वो क्या हो जाएगा, जैविक तत्व, ठीक है। तो यहां रखा है देखो पेड़ पौधे बिल्कुल, कीट में भी होता है और किसमें होता है, सूक्ष्म जीव में भी होता है, ठीक है। यहां जल में कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन नहीं होता है, तो इस प्रकार से जो हमारा अजैविक हो जाएगा वो कौन हो जाएगा, जल हो जाएगा। वही पूछ रखा है कि जैविक तत्व नहीं है, मतलब अजैविक तत्व कौन सा है, तो वो हो जाएगा अपना जल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपना दे रखा है वो दे रखा है पृथ्वी पर उपलब्ध जल का कितने प्रतिशत खारा पानी है। जो पृथ्वी पर उपलब्ध जल का कितना प्रतिशत खारा पानी है, खारा पानी का परसेंटेज पूछ रखा है। पृथ्वी पर जल कितने परसेंट पे है, तो जल हो जाता है इकहत्तर परसेंट पे, ठीक है। और बात करते हैं स्थल कितने पे है, तो स्थल हो जाता है उनतीस परसेंट पर, ठीक है ना। तो इकहत्तर परसेंट पे टोटल जल है, तो इसमें जो सत्तर परसेंट होता है वो क्या होता है, खारा जल होता है, और जो एक परसेंट बच जाता है वो प्रयोग करने योग्य, मतलब पीने योग्य या फिर उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां देखा है खारा पानी है कितने परसेंट पे है भाई, सत्तर परसेंट पे है, तो right answer option number A होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, मानव स्वास्थ्य पर्यावरण के किस कारण से प्रभावित नहीं होता है, किस कारक से प्रभावित नहीं होता है मानव स्वास्थ्य पर्यावरण? तो ध्यान रखा है जल से, मृदा से, वायु से या फिर वन्य जीवों से।
तो मानव स्वास्थ्य पर्यावरण जो प्रभावित होता है वो कारक कौन कौन से हैं? जल से प्रभावित होता है, ठीक है, दूषित हो जाएगा प्रभावित होगा, मृदा भी हो जाएगी और वायु, तीनों से प्रभावित होता है। मगर पूछ रखा है किससे प्रभावित नहीं होता है, तो वन्य जीव से प्रभावित नहीं होता है। तो right answer option number D होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पृथ्वी का सर्वाधिक जल केंद्रित है। पृथ्वी का सर्वाधिक जल केंद्रित कहाँ होता है वह आपको बताना है, ध्रुवीय बर्फ में या फिर भूगर्भिक जल में, समुद्र में या फिर वायुमंडल में। भूगर्भिक मतलब भूमि के अंदर जो जल पाया जाता है। क्या पृथ्वी पर सर्वाधिक जल केंद्रित है, तो सबसे ज्यादा जल कहां पर है? वो हो जाएगा समुद्र में, है ना। बिल्कुल इजी क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, कितने प्रतिशत प्रयोज्य जल भूमि पर है, मतलब जिसे हम यूज कर सकते हैं या फिर प्रयोग कर सकते हैं, है ना। वह कितने परसेंट है? अभी बताया था टोटल हो जाता है इकहत्तर परसेंट, है ना, खारा हो गया सत्तर परसेंट, तो यूज करने को कौन सा बचा? ओनली एक परसेंट। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? वन परसेंट। तो ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पृथ्वी के कितने भाग पर जल का विस्तार है? तो पृथ्वी के कितने भाग पर जल का विस्तार है वह आपको बताना है। तो टोटल थल कितना है? थल हो जाता है उनतीस परसेंट, ठीक है, जल कितना है? इकहत्तर परसेंट। जब आप इसे निकालोगे तो कितना आ जाएगा? तीन बटा चार ही परसेंट आने वाला है, ठीक है। तो right answer option number A हो जाएगा। टोटल पृथ्वी कितनी है? चार, जिसमें से तीन भाग पर क्या है? जल है। तो right answer option number A होना चाहिए यहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, तो क्या दिन रात बराबर हैं डैश को। दिन रात बराबर कब होते हैं वह आपको बताना है। इक्कीस मार्च तेईस सितंबर, तेईस मार्च इक्कीस सितंबर, इक्कीस जून पच्चीस सितंबर, बाईस जून चौबीस सितंबर। तो दिन और रात बराबर होते हैं वह आपको बताना है, ठीक है। तो दिन कब होंगे? इक्कीस मार्च। अब इक्कीस तो आपको याद रहेगा मगर मार्च आपको याद नहीं रहेगा, तो कैसे याद करेंगे? दो और एक तीन, तीन पर कौन सा होता है तीसरा महीना? मार्च होता है, तो याद हो गया ना। इक्कीस मार्च को कौन होगा? दिन। और रात कब बराबर होगी? रात में आपको दो देखेंगे तो दो आपको देखने को मिलेगा, तीन में तीन बन जाएगा, ता से तीन, दो से दो, तो तेईस हो गया। तेईस कहां दे रखा है? यहां पर देखिएगा। और सितंबर कैसे बनाएंगे? तीन का क्यू करेंगे तो कौन सा आएगा? नौ, और नौ महीना कौन सा होता है? सितंबर। तो इस प्रकार से इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर वाली ट्रिक बन जाती है और हम बिल्कुल नहीं भूलने वाले, एग्जाम में आराम से लगा कराएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर right answer option number A होगा। दिन रात बराबर कब होते हैं? इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन का अधिकतम भाग इसके यौगिकों में परिवर्तित होता है डैश के द्वारा। किसके द्वारा परिवर्तित होता है नाइट्रोजन का अधिकतम भाग? पहला दे रखा है एमोनीकरण, विद्युत चिंगारी, नाइट्रीकरण या फिर बैक्टीरिया। तो नाइट्रोजन होता है वो किसके द्वारा परिवर्तित होता है? तो वो होता है नाइट्रीकरण के द्वारा, ठीक है। Right answer option number C रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, बादल वायुमंडल की कौन सी परत में बनते हैं?
पहली परत क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ऑयन मंडल और ब्रह्मंडल, ठीक है, जिसे इंग्लिश में ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर मध्य वाली हो गई, और यहाँ हो जाएगी अपनी थर्मोस्फीयर और ब्रह्मंडल एक्सोस्फीयर, ठीक है, इंग्लिश में भी देख लीजिएगा। तो यहाँ देखा है बादल वायुमंडल की कौन सी परत में बनते हैं? तो बादल कहाँ बनेंगे? सबसे निचली वाली जो होती है परत उसमें बनते हैं। निचली वाली परत किसे कहते हैं? ट्रोपोस्फियर, मतलब क्षोभ मंडल। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ग्रीन ग्रह दूसरा नाम है। ग्रीन ग्रह दूसरा नाम किसका है? पृथ्वी का, मंगल ग्रह का, शनि का या फिर शुक्र का। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? पृथ्वी का दूसरा नाम हो जाता है ग्रीन ग्रह, ठीक है। और ग्रहों की, जब यहाँ पर ग्रहों की बात हुई तो ग्रहों को देख लेते हैं। टोटल ग्रह कितने हैं? नौ। कौन कौन से हैं? तो यहाँ तो हो जाता है अपना सूर्य। सूर्य के समीप सबसे वाला, सबसे पहला ग्रह कौन सा हो जाता है? बुध। उसके बाद कौन सा होगा? शुक्र। सीक्वेंस वाइज आपको याद होना चाहिए, पूछ सकता है, ठीक है, कि तीसरे नंबर पर कौन सा ग्रह है, चौथे नंबर पर कौन सा ग्रह है। तो पहला हो जाता है बुध, शुक्र, तीसरी होगी अपनी पृथ्वी, ठीक है, चौथा अपना हो जाएगा मंगल, और जो पांचवा हो जाएगा वो हो जाएगा बृहस्पति, ठीक है, और जो छठा हो जाएगा वो अपना हो जाएगा शनि, सातवां होगा अपना अरुण, आठवां होगा अपना, ठीक है, अरुण होगा, और आठवां जो हो जाएगा वो अपना हो जाएगा वरुण, और जो अपना नमा हो जाता है वो हो जाता है यम। तो टोटल ग्रह कितने हैं? नौ ग्रह हो जाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको याद होना चाहिए, यम का, शुक्र का और बुध का कोई भी उपग्रह नहीं होता है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछता है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा पृथ्वी, ठीक है। ग्रीन ग्रह किसे कहते हैं? पृथ्वी को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वायुमंडल में CO2 का रुझान है। CO2 कैसा हो रहा है? बढ़ता, बढ़ाव पर है, घटाव पर है, कोई परिवर्तन नहीं है, इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है बहुत सारे कार्बनिक जो केमिकल्स वगैरह यूज किए जा रहे हैं ना, और पेड़ पौधे काटे जा रहे हैं, इससे क्या हो रहा है? CO2 का रुझान कैसा हो रहा है भाई? बढ़ाव पर है, ठीक है। तो right answer option number A होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मानव संसाधन सर्वाधिक प्रभावित तो होता है। मानव संसाधन जो है वो सर्वाधिक प्रभावित किससे होता है? प्राकृत स्थलाकृति द्वारा, स्थलाकृति जो होती है उनके द्वारा, मृदा द्वारा, जलवायु द्वारा या फिर खनिज के द्वारा। तो सर्वाधिक की बात कर रहा है, सर्वाधिक प्रभावित किससे होता है? स्थलाकृति से भी सर्वाधिक नहीं होता है, मृदा से भी और ना ही खनिज से। सर्वाधिक प्रभावित जो होता है वो जलवायु से होता है, ठीक है। जलवायु परिवर्तन होगी तो मानव संसाधन में, में भी आ, आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है, प्रभावित होने वाला है मानव संसाधन भी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, जैव विविधता को सबसे अधिक खतरा है। जैव विविधता जो है मतलब जीवों में पाई जाने वाली विविधता को क्या कहते हैं? जैव विविधता। तो जैव विविधता को सबसे अधिक खतरा किसका है? भूस्खलन।
वनग्नि, वास स्थान हानि या फिर प्रदूषण। तो जैव विविधता को सबसे अधिक खतरा किसका हो जाता है? वो हो जाता है अपना प्रदूषण का, ठीक है। Right answer option number D होगा। बाकी सभी का होता है, मगर सबसे ज्यादा पूछ रखा है तो किससे हो जाएगा? प्रदूषण का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रीय जलजीव है, राष्ट्रीय जलजीव जो है वो कौन है? आपको बताना है, डॉल्फिन, घड़ियाल, कछुआ या फिर मेढक। तो राष्ट्रीय जलजीव जो है वो कौन सा हो जाएगा भाई? डॉल्फिन हो जाएगा। Right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक मीठे स्वच्छ जल की झील है, सबसे अधिक मीठे और स्वच्छ जल की झील कौन सी है वह आपको बताना है। विक्टोरिया, विक्टोरिया झील, चाड़ झील, बैकाल झील या फिर न्यासा झील। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो सबसे अधिक मीठे और स्वच्छ जल की झील कौन सी है? जब मीठे और स्वच्छ की बात कर रहा है तो खारे के भी साथ में देखना है ना, खारे पानी वाली झील जो है वो कौन सी है? तो बात करते हैं मीठे मीठे और स्वच्छ जल वाली झील कौन सी हो जाती है? वो हो जाती है बैकाल झील। और बैकाल झील को सबसे गहरी झील भी कहते हैं ना। सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बैकाल झील है। और बैकाल मीठे भी और स्वच्छ जल की भी झील हो जाती है, ठीक है। अब ये है कहां पर? क्वेश्चन ये भी बन सकता है, जब क्वेश्चन आया है तो ये अपना हो जाता है रूस में स्थित है, है ना, रूस में स्थित है कहां पर? साइबेरिया। ध्यान रखना है, रू, रूस के साइबेरिया में, ठीक है। वहां यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि बैकाल झील कहां स्थित है, तो आपको याद रखना है साइबेरिया। अब साइबेरिया कहां पर है? रूस के अंदर। आगे बढ़ते हैं, यहां देखिएगा खारे पानी, खारे पानी की झील कौन सी हो जाती है? कैस्पियन सागर। कौन सी हो जाती है भाई? कैस्पियन सागर हो जाती है खारे पानी की झील। तो ये भी आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पर्यावरण में निम्नलिखित घटकों में से आप किसे सम्मिलित करेंगे? पर्यावरण में निम्नलिखित घटकों में से आप किसको सम्मिलित करेंगे? जल, वायु, मृदा या फिर ये सभी। तो भाई जल भी हो जाती है पर्यावरण के अंदर, वायु भी और मृदा भी। तो किसको सम्मिलित करोगे? सभी को सम्मिलित करने वाले हैं। तो right answer option number D होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रक्षात्मक ओजोन परत उपस्थित होती है। जो रक्षात्मक ओजोन परत है वो कहां उपस्थित होती है? ओजोन, इसे O3 के नाम से भी जानते हैं, गैस कहेंगे तो O3, ठीक है। वैसे रक्षात्मक ओजोन परत उपस्थित होती है कहां पर? सबसे नीचे वाली क्षोभ मंडल, उसके बाद संताप नंबर मंडल, फिर मध्य मंडल और फिर आयन मंडल। तो ओजोन परत कहां होगी? क्षोभ मंडल नहीं होगी, क्योंकि क्षोभ मंडल में हम लोग रहते हैं। उसके बाद समताप मंडल जो है, इसमें क्या होते हैं? जेट विमान वगैरह हैं, लड़ाकू विमान हैं, ये कहाँ चलते हैं? समताप मंडल में, तो यहां पर भी नहीं होगी। उसके बाद कहाँ होगी? मध्य मंडल में। मध्य मंडल में रहने वाला है ना मेसोस्फीयर। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो रक्षात्मक ओजोन परत है वो कहां पर उपस्थित होती है? मध्य मंडल में उपस्थित होती है, ठीक है, मेसोस्फीयर में। तो बात करते हैं, तो मेसोस्फीयर है मध्य मंडल।
और रक्षात्मक ओजोन की बात हो रही है ना, ये क्या, सॉरी, जो ओजोन परत है ना, ओजोन परत है वो क्या रोकती है? सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकती है, ठीक है। और ये कहां उपस्थित है? मध्य मंडल में उपस्थित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, अमरबेल उदाहरण है। अमरबेल किसका उदाहरण है? उदाहरण है परपोषी, मृतजीवी, परजीवी या फिर स्वपोषी। तो यहां पर बात करते हैं परपोषी। परपोषी किसे कहते हैं? जो जीव के अंदर, जीव के अंदर रहकर भोजन ग्रहण करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? परपोषी। जैसे कि हमारा हो जाता है, है ना, एंट हिस्टोलिटिका वगैरह जो हो जाती हैं, और जो केंचुए वगैरह होते हैं वो हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर और बात करते हैं मृतजीवी क्या होते हैं? जो मृत सले गड़े, सले गड़े पदार्थों को खाकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? मृतजीवी। और परजीवी किसे कहते हैं? किसी के ऊपर रहकर अपना भोजन प्राप्त करें तो वो कौन से हो जाते हैं? परजीवी। और अमरबेल किसका उदाहरण है? परजीवी का उदाहरण है। पौधों के ऊपर रहकर उनसे अपना भोजन प्राप्त करता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और जो स्वपोषी होते हैं वो अपना भोजन क्या करते हैं? स्वयं बनाते हैं, जैसे कि नीलहरित शैवाल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पर्यावरण के संघटक होते हैं। पर्यावरण के संघटक कौन से होते हैं आपको बताना है। भौतिक संघटक, जैविक संगठन या फिर ऊर्जा संघटक या फिर ये सभी। तो पर्यावरण के संघटक होते हैं ये सभी होते हैं। भौतिक संघटक भी होता है, जैविक संघटक भी होता है और ऊर्जा संघटक भी होता है। तो राइट आंसर होगा option number D. Next question की बात करते हैं, ओजोन लेयर कहां स्थित है? जो ओजोन लेयर है वो कहां स्थित है? अभी हमने कहां देखा था? मध्य मंडल में, है ना, मतलब मेजोस्फीयर में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। रिपीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ओजोन पर सबसे मोटी कहां होती है? अब ये मोटी पूछ रखा है, सबसे मोटी कहां होती है? तो हम परीक्षण कहां करते हैं भाई? परीक्षण करते हैं ध्रुवों पर। आपको पता है ना, जब कहीं परीक्षण किया जाता है तो कहां करते हैं? ध्रुवों की ओर करते हैं, क्योंकि वहां पर जो ओजोन लेयर होती है वो क्या होती है? मोटी होती है, जिससे ओजोन लेयर छिड़ ना हो जाए, मतलब छेद ना हो जाए, है ना। और ध्रुवों पर बहुत सारे परीक्षण होने पर क्या हो गया है? छेद हो गया है, ठीक है, जिससे क्या होती है, पराबैंगनी किरणें जो है हमारी पृथ्वी पर आ रही हैं। तो बात करते हैं, ओजोन परत सबसे मोटी कहां स्थित होती है भाई? ध्रुवों पर होती है। तो right answer option number B होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक पर्यावरण का घटक है? तो कौन सा भौतिक पर्यावरण का घटक है आपको बताना है। जल, पौधे, मानव या फिर मानव बस्तियां। तो भौतिक पर्यावरण का घटक है। बात करते हैं पौधे बिल्कुल नहीं होंगे, मानव बस्तियां ये भी नहीं होंगी, ना ही मानव होगा। भौतिक के अंदर कौन आएगा? जल आएगा, है ना। भौतिक के अंदर कौन आ जाएगा? जल आ जाएगा। तो right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, लिथोस्फीयर की सबसे निचली परत कहलाती है। लिथोस्फीयर जो हमारी पृथ्वी है उसकी सबसे निचली परत जो है वो क्या कहलाएगी? हमारी जो पृथ्वी है वो तीन भागों में डिवाइड है। किसमें भागों में डिवाइड है भाई? तीन भागों में डिवाइड है। सबसे ऊपर वाली जो होती है उसे क्या कहते हैं?
क्रोट्स कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? क्रो आ, क्रोस्ट है ना, क्रोस्ट कहते हैं। और नीचे वाली जो होती है उसे क्या कहते हैं? मेटल। ये मेटल की बनी होती है, इसे क्या कहते हैं? मेटल कहते हैं। और थर्ड वाली जो होती है वो होती है कोर, ठीक है, लास्ट वाली नीचे वाली वो क्या होती है? कोर। तो वही पूछ रखा है सबसे निचली परत जो होती है वो क्या कहलाती है? तो वह वह कहलाती है कोर, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कोर कहलाती है, ठीक है। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैंने आपको जियोग्राफी में पढ़ा रखा है फर्स्ट ईयर वाली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ओजोन गैसों को प्रदर्शित किया जाता है। जो ओजोन गैस है उसको प्रदर्शित किया जाता है किससे? O2 से नहीं, O2 oxygen होती है ना, O3 क्या होती है? ओजोन होती है, बिल्कुल सही, बाकी नहीं होंगे, ठीक है। तो ओजोन गैस को प्रदर्शित किया जाता है किससे? O3 से। Right answer option number B होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से कौन जैविक घटक है? हमने बता रखा है जैविक घटक किसे कहते हैं? जैविक घटक किसे कहते हैं? जैविक घटक कहते हैं जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन में से कोई एक हो। जल में होगा बिल्कुल नहीं, वायु में भी होगा, वायु में भी नहीं होगा और ना ही होगा मृदा में। किसमें देखने को मिले, मिलने वाला है? पादप में ओनली मिलने वाले हैं, कार्बोहाइड्रेट, वसा या फिर प्रोटीन में से कोई एक, ठीक है। तो right answer option number D यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वातावरणीय आर्द्रता मापी जाती है। जो वातावरण में नमी जो होती है वो किसके द्वारा नापते हैं? यहाँ पर पूछ रखा है, पहले रखा है रेडियोमीटर। रेडियोमीटर के द्वारा ये नहीं नापा जाता है, विद्युत चुंबकीय विकिरण शक्ति मापी जाती है, है ना। विद्युत चुंबकीय जो विकिरण शक्ति होती है उसको मापते हैं रेडियोमीटर के द्वारा। हाइग्रोमीटर, माइक्रोमीटर और दे रखा है हाइड्रोमीटर। हाइड्रो प्लस मीटर बराबर क्या बनेगा? हाइड्रोमीटर। तो वातावरणीय आर्द्रता किससे मापते हैं भाई? हाइड्रोमीटर से मापते हैं। Right answer option number D होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ओजोन की अधिक मात्रा पाई जाती है। देखो बिल्कुल मिनिमम थी वो कहां पे थी? मेसोस्फीयर में, मध्य वाली में ओजोन लेयर होती है। वो देखा है अधिक मात्रा कहां पाई जाती है, ठीक है। तो मेसोस्फीयर और स्ट्रेटोस्फीयर, सॉरी मेसोस्फीयर और एक्सोस्फीयर के बीच में जो होती है लेयर, उसमें पाई जाती है अधिक मात्रा किसकी? ओजोन की, ठीक है। ओजोन की अधिक मात्रा कहां पाई जाती है भाई? मेसोस्फीयर और एक्सोस्फीयर के बीच में। तो मेसोस्फीयर और एक्सोस्फीयर के बीच में कौन सी लेयर होती है? तो वो होती है अपनी थर्मोस्फीयर, ठीक है। तो यहां पर right answer option number D होना चाहिए था। अधिक मात्रा पाई जाती है तो वो पाई जाती है कहां पर? थर्मोस्फीयर में। Right answer option number D रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पारिस्थितिकी विज्ञान है। पारिस्थितिकी विज्ञान क्या है? जीव जंतु का, समुदाय का, मानव समूह का, या फिर पर्यावरण के संबंध में वनस्पति के अध्ययन का। तो सबसे ज्यादा राइट कौन सा हो जाएगा? पारिस्थितिकी विज्ञान है। कौन सा है भाई? पर्यावरण के संबंध में वनस्पति के अध्ययन का। Right answer option number D हो जाएगा अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, वायुमंडल का सबसे अधिक परिवर्तनशील तत्व है। जो वायुमंडल है उसका सबसे अधिक परिवर्तनशील तत्व कौन सा है? जो अधिक परिवर्तित होता हो। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड कितनी है वायुमंडल में? तो बात करते हैं 0.04 परसेंट है, तो इसमें तो कोई परिवर्तन हमें देखने को नहीं मिला है, है ना, ज्यादा परिवर्तन देखने को नहीं मिला है। और बात करते हैं जलवाष्प, उसके बाद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितनी है भाई? 21 परसेंट, तो इसमें भी देखने को नहीं मिला। नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट, इसमें भी हमें देखने को ज्यादा नहीं मिला है। तो अधिक परिवर्तनशील कौन सी हो जाएगी भाई? जलवाष्प हो जाएगी, जो परिवर्तित होती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वायुमंडल की अंतिम सीमा जो आकाश से प्रारंभ होती है, आकाश से प्रारंभ कौन सी होती है? एक्सोस्फीयर। और एक्सोस्फीयर को क्या कहते हैं भाई? बाह्यमंडल कहते हैं। Right answer option number A हो जाएगा, ठीक है। ये मिडल वाली होती है, ऑयन मंडल क्या होगा? ब्रह्मंडल से नीचे वाली, और समताप मंडल क्या होगी? क्षोभ मंडल से ऊपर वाली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान उत्सर्जित होने वाली गैस है। जब प्रकाश संश्लेषण होता है उस समय उत्सर्जित होने वाली गैस कौन सी होती है? तो यहां पर समीकरण आपसे पूछ सकता है कि इसकी समीकरण बनाइएगा, यहां पर कौन सा आएगा रिक्त स्थान में, तो ये आपको याद होना चाहिए, है ना। तो हम देखते हैं कौन सी बनती है प्रकाश संश्लेषण वाली क्रिया क्या होती है। तो यहां पर देखो सबसे पहले लेते हैं C six C six C O two, क्योंकि प्रकाश कब होता है? दिन के समय होता है। दिन में क्या ले आती है? पौधों के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, प्लस भूमि के अंदर से क्या लेते हैं? मूल रोमों के द्वारा जल लिया जाता है, है ना। तो क्या हो जाएंगे? बारह एच टू ओ, ठीक है। भूमि से हमने क्या ले लिया? मूल रोमों के द्वारा जल ले लिया। और प्लस कौन कौन सी लेनी? प्रकाश तो होगा ही होगा, है ना। प्रकाश कब होगा? प्रकाश की प्रकाश जब उपस्थित होगा तभी तो होगा प्रकाश संश्लेषण, बिल्कुल। तो प्रकाश होगा, प्लस क्या होगा? प्लस जो अपना हो जाएगा वो कार्बो सॉरी पर्णहरिम वगैरह हो जाएगा, ठीक है। पर्णहरिम, हाँ बिल्कुल, वो हो जाएगा जो पौधों के द्वारा अंदर होगा, ठीक है। उसके उसके बाद जो क्रिया होगी तो कौन सा बनेगी, कौन सी गैस बनेगी, भाई पूछ रखा है ना, उससे जो होने वाली गैस कौन सी है। तो इस क्रिया में क्या बनेगा? इस क्रिया में ग्लूकोज बनेगा। पहली बात, पौधों को जो पोषक तत्व होगा वो क्या बनेगा? ग्लूकोज बनेगा, है ना। तो सी सिक्स हो जाएगा, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, है ना। बन क्या गया अपना? ग्लूकोज बन गया। प्लस क्या हो जाएगी? सिक्स ओ टू, मतलब ऑक्सीजन क्या हो जाएगी? मुक्त हो जाएगी। और प्लस क्या निकलेगा? प्लस निकलेगा अपना जल, जो बाष्प के द्वारा उड़ जाता है, तो सिक्स एच टू ओ, ठीक है। इस प्रकार से हमारी क्या होगी? प्रकाश संश्लेषण वाली क्रिया हो जाएगी। ये आपको पूछ सकता है, पूछ सकता है कि यहां पर नहीं देगा और ये सारे के सारे रखेंगे, पूछेगा आपसे कि यहां पर बताएगा कौन सा आएगा, ठीक है, कौन किस प्रकार से ये जो क्रिया है वो सही रहेगी, खाली स्थान के लिए भरिएगा, तो ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। जब प्रकाश संश्लेषण की बात हुई है तब, तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा भाई? O2 release होगी, ऑक्सीजन रिलीज होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पादपों में जल का परिवहन होता है। जो पादप हैं उनमें जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? जाइलम द्वारा, फ्लोएम द्वारा, रंध्रों द्वारा या फिर मूल रोमों द्वारा।
जल का परिवहन किससे होता है? तो सबसे पहले की परिवहन की बात करते हैं, जल किसके द्वारा भूमि से लिया जाता है? तो भूमि से लिया जाता है मूल रोमों के द्वारा। तो जल का परिवहन किससे होगा भाई? मूल रोमों के द्वारा, ठीक है। और जाइलम के द्वारा जल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाया जाता है। किसके अंदर? पौधों के अंदर। जाइलम कोशिकाएं होती हैं जिनके द्वारा क्या होता है, मूल रोमों के अंदर जब जल आता है उसको लेकर पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाया जाता है, ठीक है, जाइलम कोशिकाओं के द्वारा। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा, सॉरी ऑप्शन नंबर डी होगा ना। यहां पर देखा है परिवहन होता है, तो परिवहन किससे होता है? परिवहन होगा अपना किससे भाई? मूल रोमों के द्वारा, ठीक है। Right answer option number D होगा। अगर मूल रोम नहीं होते तो हम जाइलम की ओर जा सकते थे, ठीक है। तो यहां पर right answer option number D होगा। और जो पोषक तत्व होते हैं उनका परिवहन किसके द्वारा होता है? उसके द्वारा होता है फ्लोएम के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा होता है भाई? फ्लोएम के द्वारा होता है। तो यहां पर हमारा यूनिट नंबर जो फर्स्ट होता है वो कंप्लीट होता है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर देना जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंच जाए नेक्स्ट यूनिट का, ठीक है। लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।